नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों 6 फरवरी 2024 को Uttarakhand के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने विधानसभा में Uniform Civil Code यानी यूसीसी बिल पेश किया है और इस बिल के कानून बनते ही Uttarakhand में कई सारे बदलाव देखने को मिलेंगे जो कुछ हद तक सुरक्षा के लिहाज से ठीक भी हैं। इस बिल के कानून में बदल जाते ही लिव इन रिलेशन में रहने वाले लोगों को रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी हो जाएगा और अगर ऐसा नहीं करते हैं तो इसके लिए छह महीने तक की सजा का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा पति या पत्नी जीवित रहते हुए दूसरी शादी गैरकानूनी मानी जाएगी। अगर अभी इस कानून को देखे जाए तो अभी भी Hindu मैरिज एक्ट के तहत आज भी ये गैरकानूनी है, लेकिन Muslim community पर इसका खासा असर देखने को मिल सकता है। आइए एक बार डिटेल में जान लेते हैं कि Uniform Civil Code क्या है और इसके लागू होने पर Uttarakhand में क्या-क्या बदलाव आएंगे। दोस्तों, आमतौर पर किसी भी देश में दो तरह के कानून होते हैं, एक होता है क्रिमिनल लॉ और दूसरा होता है सिविल लॉ। क्रिमिनल लॉ के तहत चोरी, हत्या, लूटमार, डकैती जैसे आपराधिक मामलों में कार्रवाई और सुनवाई की जाती है, जिसमें सभी धर्मों या समुदायों के लिए एक ही तरह की कोर्ट, प्रोसीजर और सजा का प्रावधान होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर ले लें, कोई हत्या हो गई, अब यह हत्या चाहे किसी ने की हो, चाहे कोई मुसलमान ने की हो या फिर Hindu ने की हो, या फिर इस अपराध में जान गंवाने वाला चाहे Hindu हो या मुसलमान हो, कानूनन एक समान कार्रवाई होती है। यानी किसी धर्म, मजहब या पंथ का किसी भी प्रकार का प्रभाव इस अपराध से संबंधित एफआईआर, इसकी सुनवाई या इसकी सजा पर नहीं पड़ता, सबके लिए एक समान है। वहीं दूसरी तरफ सिविल लॉ में सजा दिलवाने के बजाय सेटलमेंट या मुआवजे पर जोर दिया जाता है। जैसे दो लोगों के बीच किसी प्रॉपर्टी को लेकर वाद विवाद हो गया या कोई मानहानि का केस हो गया या फिर कोई पारिवारिक या पति पत्नी के बीच का कोई वाद विवाद हो गया, तो ये सारे मामले सिविल लॉ के तहत दर्ज किए जाते हैं और समझौते के तहत सुलझाने का प्रयास किया जाता है। और इस प्रकार के मामलों में कोर्ट सेटलमेंट कराता है, जिसके तहत पीड़ित पक्ष को हुई क्षति या नुकसान की भरपाई के लिए मुआवजा भी दिलवाया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि सिविल लॉ पर परंपरा, रीति रिवाज, संस्कृति का खासा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि शादी, ब्याह और संपत्ति से जुड़े सारे मामले सिविल कानून के अंदर ही आते हैं। अब भारत में अलग-अलग धर्मों में शादी, परिवार और संपत्ति से जुड़े मामलों में अलग-अलग रीति रिवाज, संस्कृति और परंपराओं का चलन है और इनका अच्छा खासा महत्व भी है। और इन्हीं परंपराओं के आधार पर धर्म या समुदाय विशेष के लिए अलग-अलग कानून भी बनाए जाते हैं। यही वजह है कि सिविल लॉ को हम पर्सनल लॉ भी कहते हैं। अब जैसे मुस्लिमों में शादी और संपत्ति का बंटवारा मुस्लिम पर्सनल लॉ के जरिए होता है, वहीं हिंदुओं में हिंदुओं की शादी Hindu मैरिज एक्ट के तहत होती है और इसी तरह से ईसाई और सिखों के लिए भी अलग पर्सनल लॉ की व्यवस्था की हुई है। अब वहीं दूसरी तरफ अगर Uniform Civil Code की बात करें तो यूसीसी के जरिए इन पर्सनल लॉज को खत्म करके सभी के लिए एक जैसा कानून बनाए जाने की मांग की जा रही है, जिसके तहत भारत में रहने वाले हर नागरिक के लिए, जिसमें उसके निजी मामले भी शामिल हैं, सबके लिए एक समान कानून होंगे, फिर चाहे वो किसी धर्म या जाति से संबंध रखता हो या किसी पंथ से संबंध रखता हो। अब वैसे तो यूसीसी ठीक है, लेकिन कई जगह पेच फंस रहे हैं, जैसे आदिवासी समुदाय में शादी और तलाक के अपने अलग कस्टम और ट्रेडिशंस होते हैं। वहीं मुस्लिम समुदाय में पुरुष चार शादी कर सकते हैं, लेकिन हिंदू मैरिज एक्ट के तहत पहली पत्नी या पति जीवित रहते हुए दूसरी शादी करना अपराध है। अब आप सोच कर देखिए कि अगर इन सबको एक ही कानून के दायरे में लाया जाएगा तो विरोध होना निश्चित है। ऐसा नहीं है कि मुस्लिम ही विरोध कर रहे हैं, विरोध आदिवासियों ने भी किया था। प्रॉपर्टी के मामलों में विरोध हिंदू भी करेंगे जब थोड़ा हिंदुत्व का नशा उतरेगा तब। इतना ही नहीं, विरोध पुराने समय में सती प्रथा खत्म करने पर भी हुआ था, देवदासी प्रथा खत्म करने पर भी जबरदस्त विरोध हुआ था, और जब हिंदू मैरिज एक्ट लागू करके बहु विवाह पर रोक लगाई गई थी तब भी हिंदुओं ने जबरदस्त विरोध किया था। इसलिए मुस्लिम कम्युनिटी का विरोध कोई नई बात नहीं है, बस इसको राजनीतिक रूप देकर वोट बटोरने की कोशिश की जा रही है, जबकि इसमें ऐसा कुछ है नहीं। अब अगर पूरे यूसीसी के मामले पर नजर डालें तो तकरीबन हर जगह मुस्लिम ही विरोध में खड़े हैं। क्यों विरोध कर रहे हैं, आइए वो भी देख लेते हैं। हम लोग न्यूज़पेपर या सोशल मीडिया पर देखते हैं या यूं कहें कि हमें जानबूझकर दिखाया जा रहा है कि Uniform Civil Code का सबसे ज्यादा विरोध अल्पसंख्यक, खासकर मुस्लिम समुदाय के लोग कर रहे हैं। उनका विरोध करना भी जायज है क्योंकि उनका अधिकार है और सरकार की जिम्मेदारी है विरोध करने वालों की समस्या का निवारण करने की, उनके सवालों की जवाब देने की। ये गलत तब हो जाता है जब दूसरे समुदाय के लोग राजनेताओं के बयानों से प्रेरित होकर मुस्लिम समुदाय के ही विरोध में उतर आते हैं, जिसके कारण सामाजिक तनाव का माहौल हो जाता है। मुस्लिम संगठनों का भी कहना सही है क्योंकि संविधान के आर्टिकल 25 में सभी नागरिकों को धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है और ऐसे में मुस्लिम समुदाय का तर्क है कि शादी और परंपराओं से जुड़े मामले में सभी पर एक ही तरह का कानून थोपना संविधान के खिलाफ है। मुस्लिम समुदाय का कहना है कि शरिया कानून करीब 1400 साल पुराना है, जो कि कुरान और पैगंबर मोहम्मद साहब की शिक्षाओं पर आधारित है, इसलिए ये कानून उनकी आस्था का विषय है। अब इस विरोध में हिंदू पता नहीं क्यों कूद पड़ते हैं, जबकि मुस्लिम अपने संवैधानिक अधिकार के लिए सरकार से लड़ रहे हैं, ना कि हिंदुओं से। आगे बात आती है समान संपत्ति के अधिकार की, जिसका असर हिंदुओं पर भी पड़ेगा। बेटे और बेटी दोनों को संपत्ति में एक समान अधिकार मिलेगा और यहाँ किसी भी कैटेगरी या धर्म का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन सोच कर देखिए, जो लोग 10 फीट जमीन के लिए माँ-बाप तक की हत्या कर देते हैं, क्या ऐसे में ये कानून सफल हो पाएगा या ये कानून ऐसे अपराधों को और बढ़ावा देगा? बात करें अगर संपत्ति के बंटवारे की, तो अगर किसी व्यक्ति की मौत हो जाती है तो Uniform Civil Code उस व्यक्ति की संपत्ति को पति, पत्नी और बच्चों में बराबर बांट देगा, एक समान रूप से बंटवारे का अधिकार देता है और उस व्यक्ति के माता-पिता को भी संपत्ति में समान अधिकार मिलेगा। पुराने कानून के तहत यह अधिकार केवल मृतक की मां को मिलता था। बात करें तलाक को लेकर, शादी की एक साल की अवधि तक पति या पत्नी तलाक का आवेदन नहीं दे सकते, जो कि पुराने कानून में भी है। इसके अलावा तलाक के लिए पति और पत्नी दोनों को समान अधिकार दिया गया है।
मुस्लिमों में तीन तलाक, हलाला और इद्दत जैसी प्रथाओं पर यूसीसी लागू होने के बाद पूरी तरह से रोक लग जाएगी। इसके अलावा Uttarakhand में रहने वाले कपल्स अगर लिव इन संबंधों में रह रहे हैं तो उन्हें इसका रजिस्ट्रेशन कराना होगा। हालाँकि ये एक सेल्फ डिक्लेरेशन जैसा होगा, लेकिन इस नियम से अनुसूचित जनजाति के लोगों को छूट दी गई है। अगर लिव इन रिलेशनशिप से कोई बच्चा पैदा होता है तो उसकी ज़िम्मेदारी लिव इन में रहने वाले कपल की होगी। दोनों को उस बच्चे को अपना नाम भी देना होगा ताकि उस बच्चे को सामाजिक पहचान और उसके अधिकार मिल सके। दोस्तों, देश के संविधान में भी समान नागरिक संहिता की बात कही गई है। आर्टिकल 44 के भाग चार में Uniform Civil Code की चर्चा की गई है। राज्य के नीति निदेशक तत्व से संबंधित इस आर्टिकल में कहा गया है कि राज्य देश के नागरिकों के लिए एक Uniform Civil Code लागू कराने का प्रयास करेगा। यहाँ पर राज्य से आप देश को ही मान के चलिए, संघ को मान के चलिए, भारत देश को। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि हमारे संविधान में बताए गए नीति निदेशक तत्व सरकार के लिए एक गाइडलाइन जारी करते हैं, एक एडवाइजरी की तरह काम करते हैं और नीति निदेशक तत्व ही सरकार को उन सिद्धांतों और उद्देश्यों के बारे में बताते हैं जिन्हें हासिल करने के लिए सरकार बनी होती है। कुछ समय पहले केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एक इंटरव्यू में कहा था कि जब से हमारी पार्टी बनी है तब से Uniform Civil Code हमारा मुद्दा रहा है और एक भी घोषणा पत्र ऐसा नहीं है जिसमें हमने Uniform Civil Code की बात ना की हो। पंथ निरपेक्ष देश में कानून का आधार धर्म नहीं हो सकता और हमारे संविधान निर्माताओं ने भी कहा है कि जब कभी भी अनुकूलता हो देश के विधानमंडलों और संसद को Uniform Civil Code लाना चाहिए। अच्छी बात है, लेकिन और अधिक अच्छा होता अगर इस कोड में महिला और पुरुषों की कुछ और जिम्मेदारियाँ भी निर्धारित की जाती, कुछ जिम्मेदारियाँ तय की जाती। ऐसा करने से शायद झूठे दहेज उत्पीड़न के केस और झूठे छेड़छाड़ के मामले और महिलाओं द्वारा किए जाने वाले पुरुष उत्पीड़न से निजात मिल सकती थी। दोस्तों, मुझे नहीं पता कि आप लोग जानते हैं या नहीं, लेकिन साल 1835 में ब्रिटिश सरकार ने एक रिपोर्ट पेश की थी जिसमें क्राइम एविडेंस और कॉन्ट्रैक्ट्स को लेकर देश भर में एक समान कानून बनाने की बात कही गई थी। साल 1840 में इसे लागू भी कर दिया गया था, लेकिन धर्म के आधार पर हिंदुओं और मुसलमानों के पर्सनल लॉ को इससे अलग रखा गया था। बस यहीं से Uniform Civil Code की मांग उठने लगी थी। साल 1941 में बी एन राव कमेटी बनी जिसमें हिंदुओं के लिए कॉमन सिविल कोड बनाने की बात कही गई थी। उसके बाद आजादी के बाद साल उन्नीस में पहली बार संविधान सभा के सामने Hindu कोड बिल पेश किया गया था, जिसका मकसद Hindu महिलाओं को बाल विवाह, सती प्रथा और घूंघट प्रथा जैसी कुप्रथाओं से आजादी दिलाना था। आप सबको जानकर हैरानी होगी कि जब भारत आजाद हुआ था तब Hindu समाज में पुरुष और महिलाओं को तलाक का अधिकार नहीं था। पुरुषों को एक से ज्यादा शादी करने की आजादी थी, लेकिन विधवाएँ, जो विधवा महिला थी उसको दोबारा शादी करने की अधिकार नहीं थे, वो दोबारा शादी नहीं कर सकती थी। इतना ही नहीं, विधवाओं को संपत्ति से भी वंचित रखा जाता था।
आज़ादी के बाद भारत का संविधान बनाने में जुटी संविधान सभा के सामने पहली बार 11 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने Hindu कोड बिल पेश किया था और इस बिल में बिना वसीयत किए मृत्यु हो जाने वाले Hindu पुरुषों और महिलाओं की संपत्ति के बंटवारे के संबंध में कानूनों को संहिताबद्ध किए जाने का प्रस्ताव था। ये विधेयक मृतक की विधवा, पुत्री और पुत्र को मृतक की संपत्ति में बराबर का अधिकार देता था। इसके अलावा पुत्रियों को उनके पिता की संपत्ति में अपने भाइयों से आधा हिस्सा प्राप्त होता था। इसी विधेयक में विवाह संबंधी प्रावधानों में बदलाव किया गया था। यह विधेयक दो प्रकार के विवाह को मान्यता देता था, एक सांस्कृतिक और दूसरा सिविल। इसमें Hindu पुरुषों द्वारा एक से अधिक महिलाओं से शादी करने पर प्रतिबंध और अलगाव संबंधी प्रावधान किए गए थे। डिवोर्स से रिलेटेड जो प्रोविजन थे वो किए गए थे। या ये कहा जा सकता है कि इसी विधेयक के जरिए Hindu महिलाओं को तलाक का अधिकार दिया जाने का प्रावधान किया गया था। तलाक या विवाह विच्छेद के लिए सात आधारों का प्रावधान था, जिसमें परित्याग, धर्मांतरण, रखेल रखना या रखेल बनाना, असाध्य मानसिक रोग, असाध्य या संक्रामक कुष्ठ रोग, संक्रामक यौन रोग और क्रूरता जैसे आधार पर कोई भी व्यक्ति तलाक ले सकता था। इसके अलावा यह बिल ऐसी तमाम कुरीतियों को Hindu धर्म से दूर कर रहा था जिन्हें परंपरा के नाम पर कुछ कट्टरपंथी जिंदा रखना चाहते थे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस विधेयक का जोरदार विरोध हुआ था और इस विरोध पर अंबेडकर के तमाम तर्क और नेहरू का समर्थन तक बेअसर हुआ था, ये समर्थन तक काम नहीं कर पाया था। इसके बाद वो बिल 9 अप्रैल 1948 को सिलेक्ट कमेटी के पास भेजा गया था। बाद में जब साल उन्नीस सौ इक्यावन में डॉक्टर अंबेडकर ने Hindu कोड बिल को संसद में पेश किया तो इसे लेकर संसद के अंदर और बाहर विद्रोह मच गया था और विद्रोह करने वाले थे सनातनी और आर्य समाजी। उस बिल के विरोध में अखिल भारतीय राम राज्य परिषद की स्थापना करने वाले करपात्री महाराज, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और Hindu महासभा जैसे संगठन विरोध में खड़े थे। और जब इस बिल को संसद में चर्चा के लिए लाया गया था तब सारे हिंदूवादी संगठनों ने इसके खिलाफ देश भर में प्रदर्शन करने शुरू कर दिए थे। अकेले आरएसएस ने दिल्ली में दर्जनों विरोध रैलियों का आयोजन किया था। उसके बाद देश के पहले लोकसभा चुनाव होने के बाद नेहरू ने Hindu कोड बिल को कई हिस्सों में अलग-अलग कर दिया था, जिसके बाद 1955 में Hindu मैरिज एक्ट बनाया गया, जिसके तहत तलाक को कानूनी दर्जा, अलग-अलग जातियों के स्त्री और पुरुषों को एक दूसरे से विवाह का अधिकार दिया गया और एक बार में एक से ज्यादा शादी को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। दोस्तों, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि अभी तक देश में गोवा ही अकेला राज्य है जहां Uniform Civil Code लागू है और ये पुर्तगाली सिविल कोड अठारह सौ सड़सठ के नाम से जाना जाता है। साल 1961 में गोवा का भारत में विलय हुआ था और इसके बाद भी वहां ये कानून आज तक सफलतापूर्वक चलन में है, आज तक लागू है। अगर दूसरे देशों की बात करें तो ज्यादातर मुस्लिम कंट्रीज में शरिया लॉ जो होता है वो फॉलो करते हैं। पाकिस्तान, इराक, ईरान, यमन और सऊदी अरब जैसे देशों में सबके लिए एक ही कानून है। इसके अलावा इजिप्ट, सिंगापुर, मलेशिया और श्रीलंका जैसे देशों में शरिया लॉ सिर्फ पर्सनल लॉ के रूप में लागू है। इजराइल में भी अलग अलग धर्मों के लिए अलग अलग फैमिली लॉ है। अमेरिका सहित कई ईसाई देशों में जहां पर ईसाइयों की संख्या ज्यादा है, वहां शादी और तलाक संपत्ति से जुड़े मामलों के लिए सभी नागरिकों के लिए कॉमन लॉ है। अमेरिका में ट्राइबल कम्युनिटी के लिए शादी और तलाक से जुड़े मामलों में छूट दी गई है। दोस्तों, साल 2011 की जनगणना के अनुसार Uttarakhand की जनसंख्या तकरीबन एक करोड़ से ऊपर थी और अंदाजा लगाया जा रहा है कि साल 2024 में ये करीब एक करोड़ बीस लाख तक पहुंच जाएगी। अब विचार करने वाली बात यह है कि सरकार का कहना है कि यूसीसी बिल को ड्राफ्ट करने के लिए करीब दो लाख तैंतीस हजार लोगों का ऑनलाइन फीडबैक लिया गया था और करीब साठ हजार लोगों से बातचीत करके यूसीसी का जो ड्राफ्ट है वो तैयार किया गया था, जिसमें सत्तर से अधिक पब्लिक मीटिंग करने की बात कही जा रही है। मोटी मोटी अगर बात करें तो करीब सवा करोड़ की आबादी वाले प्रदेश में समान नागरिक संहिता जैसा कानून लागू करने के लिए केवल तीन लाख लोगों का ही फीडबैक लिया गया था। करीब दो पॉइंट चार प्रतिशत लोगों की सहमति से ये कानून लागू किया जा रहा है, जबकि Uttarakhand में बीजेपी पार्टी का वोट बैंक अगर देखें तो ये साल 2017 के अनुसार चवालीस प्रतिशत था। अब इस हिसाब से अंदाजा लगा लीजिए कि ये तीन लाख लोग कौन होंगे जिनसे Uniform Civil Code की फीडबैक ली गई है। दोस्तों, अगर मेरी पर्सनल राय ली जाए तो मेरे हिसाब से ना तो साल उन्नीस सौ सैंतालीस में पेश किया गया Hindu कोड बिल गलत था, जिसका विरोध सारे Hindu संगठनों ने किया था, जबकि बाद में वो महिलाओं के लिए बेहद हितकारी बिल साबित हुआ था, और ना ही Uttarakhand में पेश किया गया Uniform Civil Code गलत है, क्योंकि जाहिर सी बात है आज के जो सामाजिक हालात हो चुके हैं उस हिसाब से सख्ती जरूरी है। जो गलत है वो है इन कानूनों से समाज में गुटबाजी होना। कुछ लोग इसमें Hindu मुस्लिम का तड़का लगा देते हैं और लोग सामाजिक तनाव पैदा कर बैठते हैं। प्रोपगेंडा फैलाने वाले लोग चाहते हैं कि वो लोगों के दिमाग में फिट कर दें कि इस कानून के विरोध करने से मुसलमान जो विरोध कर रहे हैं वो हिंदुओं के लिए नुकसानदायक है, लेकिन क्या नुकसान है ये सोचने की जहमत कोई नहीं उठाता। विरोध करना किसी भी व्यक्ति या समाज का अधिकार है और सरकार की ड्यूटी है विरोध कर रहे लोगों को संतोषजनक जवाब देना। आखिर इसमें कहां से Hindu मुस्लिम आ जाता है, ये बात समझ में नहीं आती। आप लोगों के पास अगर इस समस्या का निदान हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। नमस्कार।